कैसे हैं आप सभी लोगों को मेरा प्यार बार नमस्कार आप देख रहे हैं All About World आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे 20 फिट का अगर फ्रंट हो हमारा हाउस का तो उसका एलिवेशन कैसा होगा तो एक एलिवेशन मैंने तयार किया है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं हमारी जो प्लोड का साइज है यहां से लेके यहां तक 20 फिट का है सामने हमारे रोड जा रही है तो इसमें हमको अब एलिवेशन तयार करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यह हमारा आठ फिट का स्पेस ले लेंगे हम अपनी कार पार्किंग के लिए और स्टेर केस वेल यहां से हमारी चली जाएगी तो यहां पर हमारा आपका गेट लग जाएगा यह लोहे का गेट होगा दो पल्ले का तो वो डिजाइन आपके उपर डिपेंड करती है यह आप किस डिजाइन का gate लगाएंगे तो मैंने तो समझाने की कोशिस करी है तो यह आपका लोहे का gate यहाँ पर आठपिट के space में आपका set हो जाएगा एक पल्ला यह हो गया एक पल्ला यह हो गया उसके ओपर आपको क्या होगा कि इस label में lintel लज जाएगा आपकी staircase की landing आजएगे staircase वेल रहेगी इसके अंदर staircase हमारी आएगी तो यहाँ तक तो clear होगे हमारा उसके बाद हम क्या करेंगे इसके just bagel में हमारा house का main gate यह आजाएगा और इस gate के just उपर हम ventilator के लिए यहाँ पर MS bar आती है हमारी square bar उसका यहाँ पर वह लग जायगा grill लग जाएगी यहाँ पर square bar लग जाएगे और उसके उपर हमारा glass paste हो जाएगा यह हो गया हमारा आतक के लिए उसके बगल में हम क्या करेंगे brick work करेंगे brick work के उपर plaster आपके उपर dependager कि plaster करेंगे पत्थर लगवाएंगे, वो आपके उपर है, उसके बाद बिंडो की सील डल जाएगी यहाँ पर, बिंडो की सील डलने बाद यह आपकी उपर लिंटर डला हुआ है, सील डल गई, आपका यह बिंडो लग जाएगी, दो पल लेगी, बिंडो में भी आप चाहें तो लोहें की ग्रिल लगवा सकते हैं और अंदर आपका लकट की लगवाई है एक ग्लास की लगवाई है यह किलियर हो गया आपका दो विंडो हो जाएगी यहां पर एक वेंटिलेटर हो जाएगा और यह आपका गेट हो गया और यह हमारा में गेट हो गया गाड़ी पार्क के लिए है और तो इस लेंटर के उपर फिर आपका भीक वर्क हो जाएगा अपका लेंटर आजाएगा हमारी ग्राउंड फ्लोर की रूफ की च्षत अजाएगी और ये हमारी इससे 300 डाउन हमारी लेंडिंग आएगी श्टेरकेस की यहां से 2 स्टेप चड़के हो फिर आपना first floor में enter करेंगे ये तो हो गया हमारा front elevation तो आप ध्यान से इसको देख लीजिए अगर आप कभी मकान बनवा रहे हों तो आपको काफी helpful विडियो यह हो सकती है समझने के लिए मैं एक वर और बता दे रहा हूँ आपका ये main gate हो जाएगा जिससे हमारी ये lowe का gate होगा अच्छे अच्छे तरीके के fabricator gate बनाते हैं उसमें से आप पसंद करके अच्छा सा gate लगवा सकते हैं यापे और gate के जश्ट सामने ही हलका सा रैम बनाएंगे हम ताकि गाड़ी आपकी आराम से इसके उपर चड़ जाए रैम के उपर ऐसे टक बना देंगे ताकि sleep न कर स्लीपरी नहीं बनाना आपको उसके बाद यहाँ पर आपका दो step बन जाएगा आपका रोड से डेट सो डेट सो के दोश्ट तीन सो उपर हम आ जाएंगे तीन स्टेप बनाएंगे साड़े चार सो पर जितना भी आपने प्लेंट लेबल रखा होगा उसके इसाब से आपकी step आ जाएगे यहाँ पर एक प्लेट फार्म सा बन जाएगा step के लेबल में उसके उपर भी पत्थर लगा लेंगे और इसके उपर भी पत्थर लगेगा काफी अच्छा देखने में आपका view काफी अच्छा लगेगा तो इसका मैंने क्या किया है इसका section भी काटा हुआ है और इसका पूरा उपर तक का elevation कैसा लगेगा वो भी मैंने बना रखा है तो चलिए आगे next page पर हम देखते हैं इसका पहले section और इसका elevation समझते हैं तो हमारा जो ये section इसका है आपकी जो ground floor की roof डलेगी वो आपका चज्जा यह से बाहर निकलेगा चज्जे को उपर ये railing लग जाएगी फिर उसके उपर अगर आप floor बनाएंगे फिर ऐसे चज्जा निकल जाएगा उसके उपर railing लग जाएगी और यहां से gate होगा इसके अंदर आने के लिए railing को चज्जे को उपर और यहां से भी gate होगा चज्जे को उपर आने के लिए तो यह तो आपका section हो गया यह building आपकी ऐसे है अगर तीन फ्लोर की उनाते है तो ऐसे तीन चज्जे आपको दिखेंगे बाहर से और यह आपका gate दिखेगा सेम ground floor वाला यह वाली design इस पर अपलाई हो जाएगी सेम यह वाली design इस पर अपलाई हो जाएगी आपका यह से ही नीचे ground floor पर यह से दिखेगा second floor पर भी ऐसे दिखेगा third floor पर भी ऐसे दिखेगा अब मैं इसका समझाता हूँ आपको यह वाला आपको क्या होगा यह staircase वेल है तो हमारी यह artfit की पूरी उपर तक ऐसे ही जाएगी और जो आपका वो खतम हो जागा जैसे आपको floor यहां पर सबोच करिये खतम हो गया तो आपका इसके ऊपर आपकी मम्टी डलती है staircase की तो मम्टी आप दो तरीकेश डाल सकते हैं इस तरह से भी डाल सकते हैं या इस तरह से भी डाल सकते हैं प्लेन भी और या ऐसे करके भी डाल सकते हैं वह आपके उपर डीपेंड करता है आपको कैसा अच्छा लगेगा एसे लुक वाइस में ऐसे आपको अच्छा लगेगा और इसमें लेंडिंग के लेबल में जहां-चा लेंडिंग आएगी वहां पर साइड में ब्रीक वर्क हो जाएगा और यहाँ पे आपकी बिंडो लग जाएगी, तो आपका front view जो होगा, building का इसका ऐसे होगा, और side वाले का इस तरह से होगा, तो यह दोनों आपस में मिल जाएंगे, तो देखने में आपको इस तरह से दिखेंगे, यहां पर अगर आपको ऐसे च्छट डल जाएगी तो ऐसे करें दिखे잖े आय। दो कहीं इस तरह की बीडिंग दिखेंगी गया तो काफि अच्छा भी होग अगर आपको यह वीडियो पसंद हैई हो तो लाइक जरूर करिए…घर हमारे चैनल को शब्क्राइब करिए मैं कस्टेक्शन से रिएट टेक्निकल चीज़े डालता रहता हूँ, धन्यवाद.